वो कहते हैं ना, बिल्ली गई तो चूहों की बनाई। कुछ ऐसा ही हाल Trump के जाने के बाद चीन का हो रहा है। चीन भारत सहित दक्षिण चीन सागर में भी अपनी जासूसी और अपने सैन्य तैनाती को बढ़ा रहा है। तो अब Trump के जाने के बाद क्वाड ने ले लिया है बड़ा फैसला, जिसका सीधा असर दिख रहा है चीन के ऊपर। तो वहीं दूसरी तरफ आजकल यूएनएससी में बड़ा बवाल मच रहा है, लेकिन इस बार बवाल मचाया Nepal ने। Nepal ने भारत के बारे में ऐसा क्या कह दिया कि चीन गुस्से से लाल हो गया और गुस्से में आकर उसने Nepal में कुछ नई हरकत कर दी। जानेंगे इसके बारे में विस्तार से। चीन के बढ़ते हुए प्रभाव को रोकने के लिए क्वाड का गठन किया गया, लेकिन अब इस क्वाड में बाइडेन का क्या रुख होता है वह तो वक्त ही बताएगा। शुरुआती दौर ऐसा लग रहा है जैसे कि Trump की तरह मजबूती के साथ बाइडेन खड़ा नहीं रहने वाले हैं क्वाड के साथ। लेकिन क्या क्वाड के बाकी देश चीन से डर गए हैं और पीछे हो गए हैं? चीन से सबसे ज्यादा खतरा अगर किसी चीज का है तो वो उसकी नौसेना का है, क्योंकि उसने अपनी नौसेना को सचमुच काफी ताकतवर बना लिया है और इन दिनों उसकी नौसेना अपने जासूसी तंत्रों का खास करके इस्तेमाल कर रही है भारत के हिंद महासागर और दक्षिण चीन सागर में जासूसी के लिए। दरअसल ये वो रास्ते तलाश करते हैं जहां से उनकी पनडुब्बियां सुरक्षित होकर हमले कर सके। ऐसे में इन इलाकों का पूरा जायजा उनके पास होना बेहद जरूरी होता है। यही वजह है कि ये अपने जासूसी पनडुब्बियों, ड्रोनों का इस्तेमाल करके इस पूरे क्षेत्र का मुआयना करते हैं। चीन को भारत में अगर किसी चीज से डर लगता है तो वो है अंडमान निकोबार। उसकी बड़ी वजह है मलक्का स्ट्रेट, जहां से 80% व्यापार करता है चीन। और अगर भारत ने उस रास्ते को बंद कर दिया तो इसका सीधा मतलब है कि चीन का गला दबाना। ऐसे में भले ही लद्दाख की सीमा पे चीन की आर्मी कुछ भी दिखा रही हो, लेकिन उसकी नौसेना भारत की तोड़ निकालने में लगी हुई है। लेकिन अब भारत ने क्वाड के साथ मिलकर कुछ ऐसा करा है कि उसकी सबमरीन या उसके जहाजों की खबर जितनी ज्यादा चीन को ना होगी, उससे कहीं ज्यादा क्वाड देशों को होगी। खास करके चीन को तब आश्चर्य हुआ जब उसने भारत के पास वही चीज देखी जो चीज दरअसल जापान और अमेरिका के बीच में हुआ करती थी। दरअसल जापान और अमेरिका ने एक फिशिंग हुक टेक्निक के बेस पर सर्विलांस सिस्टम को बनाया था और यह नेटवर्क कैसे काम करता था तो एक चैन की तरह पानी के अंदर काम करता था। अगर थोड़ी सी भी इंफॉर्मेशन कहीं से भी मिलती थी, किसी सबमरीन के आने का, किसी ड्रोन के आने का या फिर किसी जहाज के आने का, तो उसकी सूचना तुरंत ही पहुंचा देती थी। अब तक इसका इस्तेमाल जापान और अमेरिका किया करते थे, लेकिन अब इस टेक्नोलॉजी को अंडमान निकोबार के आसपास भी देखा गया है, वहां भी इसे डिप्लॉय कर दिया गया है, जिसके बाद चीन के कान खड़े हो गए हैं, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी खास करके निशाना बनाएगी चीनी पनडुब्बियों को। इसके तार कुछ ऐसे जुड़े हुए हैं कि यह नेटवर्क वैसे तो समंदर के अंदर है, लेकिन सैटेलाइट के द्वारा इसकी डेटा हर देश को मिल रही है जो इससे जुड़े हुए हैं, यानी कि क्वाड के चारों देशों को इसका डेटा मिलता रहेगा। इस नेटवर्क के बारे में थोड़ा जानें कि कितनी लंबी खेल इस पर चल रही है। दरअसल fishing hook surveillance network Taiwan से लेकर जापान, फिलीपींस, मलेशिया, इंडोनेशिया और उससे होते हुए हिंद महासागर के अंडमान निकोबार क्षेत्र तक पहुंच गया है। भारत के पार्टनर बनने के बाद भारत के कई इलाकों में भी इसे फैला दिया गया है। इसका सीधा मतलब है कि भारतीय क्षेत्र में काफी दूर रहने पर भी पता चल जाएगा कि क्या चीनी जहाज या चीनी पनडुब्बियां घुसने की कोशिश कर रही हैं। किसी भी युद्ध को जीतने के लिए सबसे अहम होती है जानकारियां। भारत के लिए ये किसी मास्टर स्ट्रोक से कम नहीं है। वहीं दूसरी तरफ आजकल यूएनएससी में बड़ा बवाल मचा हुआ है। जब से भारत नॉन परमानेंट बना हुआ है दो साल के लिए, तब से तो लगता है जैसे कि सांप सूंघ गया है चीन को। और चीन को अब कुछ भी ऐसी हरकत होती है यूएनएससी के अंदर तो उसे लगता है कि कहीं भारत अपने परमानेंट मेंबर बनने के सपने को पूरा न कर ले और उसके हाथ में वीटो पावर न चला जाए। इसलिए कोई भी अगर भारत के पक्ष में थोड़ी भी हवा देने की कोशिश करता है तो सबसे ज्यादा बुरा अगर किसी को लगता है तो वो चीन को ही लगता है। हाल फिलहाल में उसने अपना गुस्सा निकाला है Nepal के ऊपर। अब Nepal ने ऐसा क्या कर दिया, तो जैसा कि Nepal के विदेश मंत्री आजकल आए हुए हैं भारत, प्रदीप ग्यावली भारत आने के बाद रक्षा मंत्री से लेकर प्रधानमंत्री तक सभी से मिल चुके हैं और प्रदीप ग्यावली ने एक बड़ा बयान दे दिया है और जिस बयान का सीधा असर Nepal के राष्ट्रपति भवन में चीनी राजदूत होउ यानकी ने दिखलाया। चीन की जलन और तड़प का अंदाजा आप इस तरह से भी लगा सकते हैं कि यूएनएससी में जब भारत को नॉन परमानेंट मेंबर के लिए एक सौ चौरासी देशों का समर्थन मिला तो सबसे ज्यादा बौखलाया चीन था।
जब चीन के प्रवक्ता से पूछा गया कि भारत की इस उपलब्धि के बारे में आपको क्या कहना है, तो उन्होंने कुछ भी जवाब देने से इनकार कर दिया था। इस मामले पर टिप्पणी भी नहीं करी थी। वैसे तो कूटनीतिक दृष्टिकोण से टिप्पणी करना ही बनता है, चाहे आप दिल से चाहो या न चाहो, लेकिन अपनी जलन में इतना ज्यादा जल भुन गए थे प्रवक्ता कि उन्होंने टिप्पणी नहीं करना ही उचित समझ लिया। वैसे जब वीटो मिलेगा तब चीन का क्या हाल होगा वह जरूर देखने लायक होगा। दरअसल ग्यावली ने यूएनएससी में भारत के परमानेंट मेंबर बनने की वकालत करी और कहा कि भारत को इसकी सदस्यता काफी पहले मिल जानी चाहिए। आज भी भारत की दावेदारी बिल्कुल सही है। बस इतना कहना था कि चीन को बड़ी जोर की मिर्ची लगी और इसका असर दिखा Nepal के अंदर। दरअसल Nepal में मौजूद चीनी राजदूत हो यान की बिना Nepal के विदेश मंत्रालय को बताए हुए सीधे राष्ट्रपति से मिलने पहुंच गई और उन्होंने इस राष्ट्रपति से मिलकर सिर्फ हाय हेलो नहीं करा, बल्कि राष्ट्रपति को शिकायत भी कर दिया कि Nepal ने कैसे भारत के पक्ष में इस तरह की बात कर दी। यह बिल्कुल स्वीकार करने योग्य नहीं है। पहले तो आप इससे जरा अंदाजा लगाइए कि चीन Nepal के अंदर किस कदर घुस चुका है कि उसके राजदूत को विदेश मंत्रालय की कोई परमिशन की जरूरत नहीं होती है और वह राष्ट्रपति तक पहुंच बना लेती है। और दूसरी, यूएनएससी में भारत से कितना ज्यादा डर रहा है चीन। फिलहाल Nepal से चीन और भी मामलों में कुढ़ा हुआ है। दरअसल उसे ऐसा लग रहा है कि Nepal अब धीरे-धीरे भारत के पाले में जाता जा रहा है। ऐसे में Nepal पे कब्जा करने का उसका सपना अब अधूरा ही रह जाएगा। उसकी राजनीति चारों तरफ से फेल हो रही है। वैसे आपको क्या लगता है, Nepal ने यूएनएससी में भारत का समर्थन किया, क्या Nepal भारत के साथ रिश्तों को सुधारना चाहता है? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।